अब हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बता रहे हैं आपको सिक्योर आई के RFID कार्ड लॉक की कनेक्शन डायग्राम इसकी वर्किंग के बारे में यहां पर हमने 12 वोल्ट का अडेप्टर लिया है और इसको हमने खोल के इसमें लगाया हुआ है जो पॉजिटिव को हमने पॉज वोल्ट करेंट देना है अभी हमने हाँ 12 वोल्ट टू अमप्र का करेंट यूज किया हुआ है यह यह आराइफ़डी रीडर जो इंटरनल आराइफ़डी रीडर है यह वायर की हल्प से अल्रेडी में करेक्टेट होता है सबसे जो इनर मोस्ट सॉकट के अंदर जो वाले में लग जाएगी यह हमारा क्नेक्शन डायग्राम है इसके अलावा हमें इसमें और को क्नेक्शन नहीं करना है अब जब भी हम यह लॉपन करते हैं यह हमारा रिमोट जैसे अब यह इसके साथ काम कर रहा है यह इसके साथ काम नहीं करता है तो इसके लिए सारी वर्क को इससे डिलिट कर सकते हैं उसके लिए Command है इनको use करने के लिए हम पहले प्रोग्रामिंग मोड में एंटर करते हैं प्रोगमिंग मोड में अंटर करने के लिए वर्लेस रिमोट में हमें 65 और और हैश और उसके बाद हमने रिमोट दबाया और हमने स्टार से हैश दबाके स्टार दो बर दबाके हम एक्जिट कर गए और अब यह हम इसको चेक करते हैं कि देखिए वर्क नहीं कर रहा है अब यह रिमोट अन्पियर हो गया है और अगर हम इसे एड करना है तो हम वापिस प्रोगामिंग मोड में एंटर करते हैं है टू डबल जीरो एकश और आड़ करना के लिए स्टिकश और एक प्रेस करते हैं और और वण नंबर के अगर हमें ता है करे में और को अच्च करना है तो हम इसका दुसे निसली दूसरा रिमोट होता है तो उसका बटन दबाते निकैंत स्टों प्रैस करते और है करेंगे अतीप सब्सक्राइब कर सकते हैं अब हमें प्रोग्रामींग्वdefense से बाहरा प्रेस्पर करेंगे और हम इसको प्रेस करने हैं कि दे mira यह ousingलोग हो गया है यह तो राविक कर। है अगर हम आरेफ़ली कार्ट और रहीट कार्ट इस तरह एक अरेफ़ली कार्ट यह थिक आज़ें ठिन अज़े आते ए आरा किचेण बिसा अज़ह स्कते हैं ऑग जासे नइज दोर्फ एपन नहीं कर रहे हैं अगर हमें कार्ड एड करना है अगेन हम प्रोग्रामिंग मोर्ड में एंटर करेंगे 20088 उसके बाद 1088 और हम कार्ड को यहां लगाएंगे और यह हमारा कार्ड एड हो गया है अगर हमें दूसरा कार्ड लगाना है और अब एड हो गया है और इसके बाद हम जब्वार के हम क्षक्ट है अब हम चेकं करते हैं कि यह एड हुआ है कई हड्द की नहीं हुआ है реं और कि गर मैं कार्ट शो करता हूं कि देखिए но अब डूसरा कार्ड को एड़ किया है उसी तरीके से हम remote की help से card को delete भी कर सकते हैं अगर हमें card को add करना है तो हम इस mastercard की help से भी add कर सकते हैं पहले मैं हम चक करते हैं कि काड हमारे काड एक डेके डिलेट हो गया है अगर हमें इस card को दुबारा से एक simple तरीके से एड़ करना है तो हम इस mastercard को यूज़कर आपने धाया में काड लगाया बिर मास्ट अब चेक करते हैं यह एड हुआ है कि नहीं इसके लिए रिमोट की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ी है इस बहुत ही ईजी तरीक करने के लिए और क्यूंद्प की हेल्प से यह एक्टर्नने